क्या हो अगर मैं आपको बताओं कि रोमन रिंग्स वो लास्ट तीन सुपरस्टार में से एक है जिए उनस सीयंपॉक और डबल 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 रिंग में पिन किया था तो क्या आप इसके बारे में जानते थे आप मुझे कमेंट में पता सकते हो आज मेरे पास डबल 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 ए से रिलिटेट बहुत सारे निउस एंड अपडेट्स है तो वीडियो में लास्तत बने रहे हैं पहली अपडेट ही है कि क्या यह जो ौ्डबल डबल ए का नियोU एरा चल रहसे प्रिबल एच के आने के बाद से क्या हो अपने पीक पर चल रहा है नेक्स्ट स्टोरी यह है कि फाइनल बॉस दरॉक ने यह कन्फरमेशन दे दिया है कि वो रिसलमेनिया 41 में कमपीट करेंगे तो क्या हमें फाइनली रोमन रिंग्स वर्सेस दा रॉक देखने को मिलेगा यद दा रॉक अपनी स्टोरी लाइन कंटिन्यू करेंगे जो वो छोड़ कर गए थे कोडी रोड्स के साथ आज की रोग से हमें यह पता चल गया है कि King of the Ring के सेमी फाइनल में Randy Orton Bloodline को फेस करेंगे क्योंकि आज उन्होंने कारमेल हेस को हरा कर सेमी फाइनल में एडवांस कर लिया है दोस्तो रियो मर्स यह आ रही है कि रोग के King of the Ring के सेमी फाइनल मेंच से जो कि गुंतर और जे उसो के अर्येंस्ट होने वाला है उसमें से जे उसो ही जीतने वाले है और मैं ऐसा इसलिए कहा रहा हूँ क्योंकि गुंतर को नेकर नियूज यह आ रही है कि गुंतर साओधी अरेविया नहीं जा पाएंगे अपने बीजा इसूस के कारण और आज के देनी 14 साल पहले एक क्यावल साल के ब्रेट हाट ने दमिस को हराया था और बन गहे थे नियू यूनाइटे सेट्स चैंपियन यह कोई नियूस तो नहीं है बस एक हिस्ट्री में घटी एक वियर घटना थी सोचा कि आपके साथ शेयर कर दो और आज की लास्ट और फाइनल अपडेट ही है कि इस साल डब्री डब्री में सबसे ज़्यादा मैच के सुपरस्टार ने जीता है डैक टीम और लाइव एवेंट्स को मिलाकर और नमबर वन पर है हमारे अंडिस्पूटेड यूनिवर्सल चैंपियोन कोडी रोर्स 43 जीत के साथ नमबर टू पर है जे ओसो 26 जीत के साथ नमबर फूर पर है सैमी जेन 21 जीत के साथ नमबर फाइप पर है गुंथर 20 जीत के साथ तो आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हो तो आज के लिए इतना ही अब आप से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर